यहाँ पर परदेए गिले लेकिन आप देखें इसकोचाण्य में तब्दील कर दिया गया यहां है 3 होमिये हैं 3 फोड़ी देर में आये थिए 2 आई जोड़हारestsीर दीव परिश्र थोड़ा है दूसरे गेट से मेडिकल इंटर हो रही है वह थोड़ी देर में जो इंकाउंटर में घायल हुए जिनके दोनों पैर में गोली लगी हुए दो अपराधी है वह थोड़ी देर में एमिजनसी में आएंगे उनका इलाज यहां सुरू होगा बता दें दोन जेए जाद को खाबू में करने की खानून विवस्था की पूरी-पूरी कोशिश नजर आती है लेकिन सिलसलेवार तरीके से अमित एक बार फिर से समझाईए कैसे ये पूरी मुढभेड होती है कैसे पांच आरोपी गिरफ्स में आते हैं यहां पर पहले इलाद चल आता वहां भी हैवी डिप्लाइमेंट किया गया है तो वहीं जब अब मेडिकल कॉलेज में इन लोगों को ट्रांस्पर किया जा रहा है वहां भी हैवी डिप्लाइमेंट है अब सिलसिलेवार तरीके से आपको बताते हैं तीरा तरीक के इंसा के बाद उसके बाद से ही लगातार पुलिस जो है मुख्या आरोपी इस पूरे मामले के तीन हैं और सभी आरोपियों को लगातार तलास कर रही थी यूपी एस्टीएफ और लोकल पुलिस की कई टीमे लगातार दबीश दे रही थी जहां जानकारी मिलती थी इनपूट मिलता था वहां वहां दबीश दे रही थी ऐसे में आज भी लोकल पुलिस और यूपी एस्टीएफ पूरी तरीके से अलर्ट थी और उन लोकल के एक कि यह आरोपी जो है वो नेपाल भाग सकते हैं क्योंकि नेपाल में इनके रिष्टदारी है जहां पर यह हिंसा हुआ है वहां से महज 50 किलोमीटर की दूरी पर इंडो नेपाल बॉर्डर है जैसे ही सरफराज उर्फ रिंकू और तालीब जो है नेपाल भागने के फिराक में तक पहुंचाएंगे लेकिन जो बहराइच से सीधी तस्वीर इस वक्त आपके सामने आ रही है वो दरसल उस मिडिकल कॉलेज के परसर की है जहां पर कुछी देर में ये बताया जा रहा है कि पहुंचने वाले हैं वो दोनो आरोपी जो नेपाल भागने की फिराख में थे जरूर आती है जिसे अब खारिज कर दिया गया है और इस बीच जहां आरोपियों का इलाज चल रहा है हला कि अब यहां पर पहुंचेंगे पर क्या कुछ डॉक्टर्स जो की इलाज कर रही है दोनों का क्या उनकुछ उन्होंने कहा आप सुनिये जरू कि क्या नाम था रू तो दोनों के एक के दाएं पैर में एक के बाएं पैर में चाइस तिती जो लोगी सभी है और तोड़ा जो गोली है गोली अभी अन्दर ही है क्योंकि एक्जिक पॉइंट उसमें नहीं दिखा है बाकि हमने दिश्टिक हॉस्पिटल बायराइच के लिए रेफर कर दिया वह एक स्रे और फर्दर मैनेजमेंट के लिए इस्तिती दोनों की नॉर्मल है तो आप उन डॉक्टर को सुन रहे हैं जिन्होंने कुजर पहले दोनों ही आरोपियों का इलाज किया सरफराज और तालिब की जो तस्वीर है वो इस वक्ट आपके सामने मौजूद है दोनों की ए पांच लोगों की गिरफ्तारी हुई है तो उनमें से दो को पुलिस की गोली से इंजरी हुई है अभी उनका हालत देखें पर डीटेल्स वांगें तो नहीं में जोनों का नाम है एक नाम है मौहमध सरफराज एक का नाम है मौहमध तालिब कहां पर गया इंगा उंधर हुआ हुआ ना पर इंगने की कोशिश करने ए द प्रिंदा शकलाइस पी बहराइच को आप सुन रहे थे उन्होंने यहां पर यह जानकारी साजा की कि 5 आरोपियों के गिरफसारी हुई मुढबेड हुई और उसके बाद 2 आरोपि यानि मुहम्मद सरफराद और मुहम्मद तालिब जो है इस एंकाउंटर में जखमी हुए लेकिन हालत खत्रे से बाहर है यानि कि जान पर किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है पर इलाज के लिए क्योंकि डॉक्टर के जरीए जो आपने सुना भी कि रेफर यहां पर आगे कर दिया गया है बहराइच में और हमारे से योगी यहां बता भी रहे थे कि जो प्रात्मिक ट्रीटमेंट होता है वो यहीं पर होता है लेकिन किसी तरह से माहौल ना बिगड़े उसके लिए जो तस्वीर इस वक्त मौके से सामने आरे ही है वो बताने के लिए काफी है कि किस तरह से चावनी में यह पूरा जो परिसर है वो यहां तबदील हो चुका है क्योंकि जब 13 अक्टूबर को यह पूरा मामला हिंसा के तौर पर सामने आया खानून विवस्ता फॉरन आक्शन मोड में आया किसी भी तरह से बवाल मचाने को लेकर सक्त निर्देश यहां पर दिये गए खुद जो मोर्चा है वो ADG Law & Order अमिताब यश ने अपने हाथों में समाला जिन से कुछ देर पहले बाचीद भी हमारी टीम ने की और बताया उन्होंने कि फिलहाल पांच आरोपी जो गिरफ्त में आए दो के साथ मुड़ भेर होती है नेपाल भागने की फिराख में रहते है ऐसे में पैर में गोली लगने की खबर उन्होंने हमसे सबसे पहले साजा की और यही ठीक खबर सामने आई है कि तैर में गोली लगी है जिसके बाद इलाज के लिए भरती करवाया गया अमित हमारे सेयोगी हमारे साथ जानकारी के लिए मौजूद है अमित विरंदा शुक्ला इस पी बहराइच को भी हम सुन रहे थे हलाकि बहुत ज्यादा डीटेल तो नहीं लेकिन बताया पांच आरोपी, दो जखमी और फिलाल बहराइच में ट्रीटमेंट जी है बिल्कुल देखिए और ये पुलिस को कामियाभी इसलिए मिली है हिंसा पर कंट्रोल इसलिए मिला था जब हिंसाओं आप हो रही थी आगजन्मी हो रही थी क्योंकि अमिताब यस लॉइन ओर जो है यूपी स्टीएफ चीफ भागने की कोशिश कर रहे हैं नेपाल का क्या केलेक्शनल में है उसके नजदीक है अभी बताते हूँ यह मैं देखते हैं मिल्का है इसलिए पांच आरोपियों की गिरफतारी यहां पर इस पूरे मामले को लेकर हुई जब एंकाउंटर यहां पर हुआ तो दो के पैर में गोली लगी मुहमद सरफराज, मुहमद तालिब दोनों का इलाज अब वहराइच में यहां पर किया जाएगा अमद हमारे सेयोगी हमारे साथ बने हुए है झाल सबस्सटा добав। किझा लगी हमारे साथ चाल